दोस्तों ये इनसान की दिलेदी ही है कि वो अपने ख्षमताओं से आगे जाकर ऐसे हैरत अंगीज काम कर डालता है कि हम उसकी बेमिसाल ख्षमता पर संदेख करने लगते हैं और दिल इसे मानने से इंकार कर देता है मगर गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रेकॉर्ड वाले इसे समान पूर्वाग दर्ज कर लेते हैं आज के हमारे वीडियो में आप ऐसे ही बेमिसाल कर्तबों को देखेंगे और आपको चाहिए कि आप उनकी कला पर दाथ देते हुए कमेंट करेंगे और बेशमार करेंगे लेकिन शुरू करने से पहले जो नए दर्शक हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बगल में दी गई घंटी को जरूर दबाएं ताकि आगे आप देख सके हमारे वीडियो सबसे पहले हाई बाइक जम्प दोस्तो रॉबी मेडिसन उस विक्ति का नाम है जिसने पनी बाइक से रिकॉर्ड लंबी जम्प लगाई रेड़ पुल इवेंट के मौके पर विगास में एक विशाल इमारत के उपर जाकर वहां से बाइक दुआरा जम्प की और उनकी ये जम्प हमेशा के लिए इतिहास में दर्ज कर ली गई क्योंकि इससे उची जम्प आज तक कोई स्टंट मैन नहीं लगा सका इस हैरत अंगेज जम्प को देखने के लिए हजारों लोग उपस्तित थे आपको बता दे कि इमारत की उचाई 36 मीटर थी इतनी उचाई से कोई भी बाइक स्टंट मैन आज तग छलांग नहीं लगा सका है और इस मामले में रॉबी ने ये दिलेरी दिखाई हलांकि रॉबी मेडिसन इस से पहले भी अपने स्टंट के लिए काफी प्रसिद रहे हैं मदुमख्यों के साथ रिकॉर्ड रॉयान लियांग मिंग ये उस इंसान का नाम है जो मदुमख्यों के साथ घंटा बर रहा जबकि मदुमख्यां उसके पूरे बदन पर छट्टे की तरह चिप्टी रही इन्होंने लगबग 6,37,000 मदुमख्यों से खुद को ढख लिया जो की एक वर्ल्ड रेकॉर्ड है आपको बता दे कि इस सिस्टंट को करते वक्त उन्होंने किसी भी सुरक्षा उपकरन का इस्तेमाल नहीं किया जबकि रॉयान लियांग मिंग की एक ज़रा से गलती उनकी जान ले सकती थी मिंग चाइना से है सर पर उठाई कार अपने सर पर 33 सेकंड तक साधे रखा जो की बहुती विस्मयकारी है वो भी बिना किसे सपोर्ट के ये प्रदर्शन उन्होंने टीवी के एक लाइव प्रोग्राम में किया उन्होंने 33 सेकंड तक कार को न सर्फ सर पे साधे रखा बलकि उसके वजन के साथ चल फिर कर भी बताया ये रिकॉर्ड अभी तक नहीं टूटा है रस्सियों से बंधा इंसान बाइकर्स ने खीचा दोस्तों अपने फिल्मों में देखा होगा कि हीरो को रस्सियों से बांद कर विलन चारों तरफ से खीच रहे हैं हीरो ताकत से इसे रोके रखता है ये कारनामा रियल लाइफ में कर दिखाया फ्रांस ब्र्यूलर ने ये खतरनाक स्टंट इन्होंने एक प्रोग्राम में लाइव किया उन्होंने पने हाथ पाउं को रस्सी से बांद लिया और चारों बाइकर्स को खीचने के लिए कहा वजब की जीवटता चार बाइकर्स उन्हें खीचते रहे और वे तटस्त पड़े रहे वो 24 सेकंड तक टस्त से मस नहीं हुए और उन्हें चीरने वाली चारों बाइक्स को उन्होंने अपने काबू में रखा ये एक नाया वर्ल्ड रिकॉर्ड है स्पेस उसे छलांग दोस्तों फिलिक्स ने दस कदम आगे बढ़कर बात कर दी इस बंदे ने आओ देखाना दाओ और स्पेस से छलांग लगा दी और ये रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया स्पेस से लगाई गई ये छलांग एक लाख 27,000 फीट की थी जिसे फिलिक्स ने दिलेरिस एंजाम दिया फिलिक्स 1365 किलोमेटर की स्पीड से नीचे की तरफ आए और लंबी ड्राइव का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया स्पेस में जाने के लिए इनको एक बंकर में बैठाया गया जो एक बड़े गुबारे से बंधा हुआ था इसी से स्पेस उचाई पर फिलिक्स पहुँचे और छलांग लगा कर 4 मिनट 36 सेकंड के रिकॉर्ड समय में जमीन पर आ गए यह उची छलांग अब रिकॉर्ड के दुनिया में दर्ज हो चुकी है कोको नट शमशेर दोस्तों अब हम बताते हैं करमजीत सिंग और कमलजीत सिंग के गजब नाक कारनामे के बारे में जो की रिकॉर्ड बन चुका है एक शो में प्रदर्शन करते हुए करमजीत सिंग ने अपनी आखों पे पट्टी बांध कर नीचे लेटे कमलजीत के आसपास रखे नारियल को लक्ष बना कर कुलहाडी से एक के बाद एक दनादन वार करके तोड़ डाले इन्होंने मातरे एक मिनट के अंदर कुलहाडी के वार से 35 नारियल तोड़ दिये जिबकि आख पे पट्टी बंधी रही और उनका एक गलत वार कमलजीत की जान ले सकता था ये वर्ल्ड रेकॉर्ड अब दोनों के नाम पर है यूट्यूबर का रेकॉर्ड दोस्तों एक यूट्यूबर डूपरफेक्ट ने अपने सधे हुए हाथ से बिमिसाल कारणामा कर डाला है उन्होंने 162 मीटर की उचाई से एक बास्केट बाल को बास्केट में डाल दिया जो नमुकिन सा लगता है इतनी उचाई से इतना सदा हुए निशाना किसका हो सकता है पर डूपरफेक्ट ने ये कर दिखाया हलाकि इससे पहले से वर्ल्ड रिकॉर्ड एक आस्ट्रिलियन के नाम था उसने ये कारणामा 160 मीटर की उचाई से किया था जो की अब डूपरफेक्ट के हाथों धुस्त हो चुका है मुह में सेब रख कर काटा इस अजीवो गरीब रिकॉर्ड को अस्ट्रिलिया के एक शक्स ने अंजाम दिया इन्होंने 60 सेकंड के अंदर 5 सेब को मुह में रख कर एक तेज आरी से काट दिया जबकि एक हलकी सी चूक उसका पूरा मुह काट के रख देती आप हैरत करेंगे कि ये करतव करते वक्त उनकी आख पे पट्टी भी बंदे हुई थी क्लिप जंपिंग का रिकॉर्ड इस रिकॉर्ड को बनाया मेजर शिलॉर्ड नाम की विक्तिने उन्होंने 58 मीटर की उचाई से पानी में छलांग लगाई जिसकी उचाई पीसा के टावर से भी कहीं ज़्यादा अधिक थी जब वो पानी में आकर गिरे तो काफी सेकंड तक वो पानी से निकले ही नहीं किसी अनहोनी के डर से सबकी सांस ही अटक गई थी मगर कुछ सेकंड बाद वो बाहर आए तो सब लोग खुशे से जला उठे क्योंकि अब ये होनी रिकॉर्ड बन चुकी थी दूस्तों अगर आप भी रिकॉर्ड तो लाइक कॉमेंट कर डालिये तो हमारे दिल की किताब में विद्धर्च हो जाएगा जैहिंद वंदे मातरम